अयोध्या में राम मंदिर शिलान्यास के लिए रामाग्रह यात्रा से पहले शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती की तबीयत अचानक बिगड़ गई। शंकराचार्य के बिगड़ते स्वास्थ्य को देखकर उन्हें आनन फानन में BHU के सर सुंदरलाल अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने शंकराचार्य स्वामी के चेकअप के बाद उनको आईसीयू में भर्ती कर लिया। डॉक्टरों की माने तो चेस्ट में इन्फेक्शन के कारण उनकी तबीयत बिगड़ी है। हालांकि डॉक्टर उनके हालात में सुधार बता रहे हैं। बता दें कि शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती कल्पवास के दौरान पिछले एक महीने से प्रयागराज में थे।
अभी महाराज जी आईसीयू में स्वास्थ्य लाभ कर रहे हैं।
डॉक्टर साहब, दो दिन बाद महाराज जी को यात्रा निकालनी है, तो डॉक्टर्स क्या सलाह देते हैं, उन्हें ये यात्रा करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए?
देखिए, हम सबके जीवन में महाराज जी का जो स्थान है वो ये है कि महाराज जी स्वस्थ रहें, सकुशल रहें। अगर वो यात्रा के लिए उनके स्वास्थ्य लाभ ठीक रहेगा, हमारी टीम ऑफ डॉक्टर्स पूरी अगर कहेगी तो तभी हम लोग एडवाइस कुछ देंगे, अन्यथा हम लोग स्वामी जी महाराज से रिक्वेस्ट करेंगे कि इसको आगे पोस्टपोन कर दें।
आपको बता दें कि अयोध्या में राम मंदिर शिलान्यास के लिए शंकराचार्य की अगुवाई में 17 फरवरी को प्रयागराज से रामाग्रह यात्रा निकाली जानी थी और 21 फरवरी को राम मंदिर का शिलान्यास करना था, लेकिन इस पूरे आयोजन से पहले उनकी तबीयत अचानक बिगड़ गई और वे BHU के सर सुंदरलाल चिकित्सालय के आईसीयू में पहुंच गए। Punjab Kesari टीवी के लिए वाराणसी से विपिन मिश्रा की रिपोर्ट।